ये जो केक आज बनेगा, एक मिनी टॉल केक बनेगा, ये केक मैंने किसके लिए बनाया, क्यों बनाया, कितना किलो का हुआ, कितना हाइट वा कितना प्राइस मैंने लिया, सब कुछ ये वीडियो में लिए तो फोई को दो लुक के कर अच। के लिए बट ये और जैसे ही मुझे आया मुझे और कुछ भी टाइम भी नहीं था बैग करने के लिए तो मैंने ये स्पोंज को निकाला अर और इसको दो लेयर में डिवाइड किया क्योंकि पतला सा केख था मतलब स्पोंज का जो लेयर था और अब यहां पर एक कुड कटर लिया है जिसका कि जो डायमेटर है न फाइप इंच का है और ऐसे मैंने सर्किल दो निकाल दिया और ये जो बाहर का जो सर्किल आप देख रहे हो न इसको भी रखेंगे फेकेंगे नहीं केक में ये आके जाके यूज होगा तो अभी मैं थोड़ा बता देती हूं ये किसका ओ एक घन्टे में आपका काम करके जाओंगी फिर आके वापिस लेके जाओंगी तो मुझे बना कि दोगे क्या तो सिंस मेने उसी दिन और भी एक केक काम कर रही थी तो मैंने बोला एक देर घंटे में बनाना मुस्कील है, तो बहुत ही छोटा सा केक चाहिए, लाइक 300-400 ग्राम का केक चाहिए, पहले तो बोली पाओ किलो का, बट मैंने बोला पाओ किलो मतलब 250 ग्राम में तो बनेगा नहीं, तो 300-400 ग्राम तो होगा, चलेगा क्या, तो उसने बोला हाँ, ब बहुत जल्दी आपनों के साथ शेयर करूंगी, और दोनों ही केक बहुत ही सुन्दर दिख रहे हैं, तो मैंने किया किया ये स्पॉंज को फ्रीजर से निकाला, और जैसे आप देख रहे हो न, वो इससे कट किया, और इसका लेयरिंग करना इसे शुरू किया, तो पहले जो करना तो बोला, आपको जो मन है आप बना दो, तो मैंने न, जो ओरेंज फ्लेवर का ये केक बनाया चौकलेट ओरेंज वी चोको चिप्स, ठीक है, तो स्पॉंज को मैंने सोक किया, और और इंज क्रस को पानी में डालुट करके, और इसके ऊपर और और इंज क्रस लगया, दिया और सेकेंड लेयर को भी ऐसी ही प्लेस किया तो ये केक बनने के बाद ना 400 ग्राम तक हो गया था और सिंस उचने बोला था थोड़ा यूनिक बना और उतना पतला सा स्पांज के लेयर से ना अगर मैं पूरा बड़ा सा केक बनाती तो अच्छा नहीं दिखता तो मैंने स तो अच्छा लगा उनको दीजाइन भी उन लोगों को बहुत अच्छा लगा एरॉन 11.30 उसने मुझे केक के लिए बोला और एक बज़े तक उसको ये केक लेके जाना था तो मैंने बोला एक बज़े तक अगर नहीं बन पाएगा तो वेट करना थोड़ा टाइम तो चोंटा केक हो बड़ा केक हो अगर टऑल केक उसको अच्छे से सीक्यूर करके देना है तो जो थोड़ लएर उसको भी मैंने ऐरच किया और नहीं ने हो जाते हो ना हृस को भी सोगी तो शचंग किया और तो इतना दूर भी लेकर जाएगी तो पक्का खरब होगा और लेके भी फ्रीज में नहीं रख सकती है ना पता नहीं होगा फरीज नहीं होगा तो मुझे ही घर से इसको अच्छे से सेट करके देना था उतने ही कम टाइम है तो जैसे ही मैं इसका ऐसे लेयारिंग करके तो अच्छे से सोक करें हूं पानी ना उसको भी मैंने थोड़ा टेम रख दिया था तो थंड़ा हो गया था अच्छे से अब last layer place किया और इसको अभी crumb coating कर दिया crumb coating आप देखो कितना heal रहा है बोर्ड क्योंकि छोटा केक होता है ना जाज बहुत difficult होता है बड़ा केक अगर बनाओ ना फटाफट बना सकते हो अब इस पॉंज के ऊपर भी मैं थोड़ा सा औरेंज क्रस्ट दे रहे हूं तकि टेस्ट ना अच्छा आए केक अगर सेट होता है तो उसका टेस्ट आपस में मिक्स होके बहुत अच्छा आता है सिंस यह केक को सेट होने के लिए कम टाइम था इसके लिए मैंने स्पॉंज में थोड़ा सा औरेंज क्रस्ट दिया और इसमें मैं क्या करूंगी क्रम कोटिंग के बाद एक चोटा सा पतला सा डावल भी लगा दूंगी तक कि जब वो लेके जाए ना आटो में भी जाए तो वो स्लीप ना हो कितना भी टाइम वो रखे तो ओके और क्रम कोटिंग किया डावल लगाया और देन मैंने इसको 15-20 मिनट के लिए फ्रीज में छोड़ दिया जब तक कि मैं जो अपना जो दूसरा केक था ना उसके उपर काम करे थी और कॉंसिदेंटली वो भी 25 बाद दे केक दोनों केक का जो क्लर कमबिनेशन ऍे सायर ही रखवे ताकि मुझे काम आए कि की के अलग एलग होता है तो ।ो इस बारा उसका कूलर इस और ये बाद बार बना तो आप सुनर केक तह देन इसको मैंने च्पहने के सेट के लिए शेट होने के बाद केक को निकाल कि मैं अब फाइनल फ्रॉस्टिंग करें तो क्रीम में आपको बोड क को पकड़ के अब काम करना पड़ता है क्योंकि हेवी नहीं रहता है तो जो केक बोर्ड है इधर से उदर गूमता रहता है कितना भी आप टीशू पेपर के उपर उसको रखो ठीक है डिफिकलल होता है इसके लिए बहुत फिनिसिंग के उपर ध्यान नहीं देना है ऐसा डिजाइन चूज करना ह जिसमें कम फिनिस अगर भी हो ना तब भी हो डिजाइन क्लासी लगे तो पहले जो पैलेट नहीं थे उससे मैंने क्रीम को अच्छे से स्प्रेड कर दिया और ये प्रोसेस मैंने दो बर किया और ये करने के बाद मैंने एक स्क्रैपर से भी फिनिसिंग कर दिया अच्छे से और यही स्क्रापर को यूज करके जो वेव बाला डिजाइन आता है उसको मैंने बना दिया साइड में तो बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल दिख रहा था और यह कलर इटसर बहुत अच्छा लग रहा था तो अभी अब देखो इसका हाइट में अभी आगे आपको दिखा किया ठीक है और अब मैंने लिया है 44 नंबर नोजल नूर का और ऐसे जो ब्रेड़ वाला डिजाइन है वह मैं बना रहे हूं अभी आप देखो जो मेरा पाइपिंग बेग है वह भी थोड़ा सा फटने लगा तो मैंने फिर वह भी चेंज किया और धीरे-धीर यह बना लिय यह उपर यह बनाने के बाद नीचे एक सेलबडर दे दिया थोड़ा सा स्प्रिंकलर कर दिया डिफ्रेंट तरह का और इसी तरह यह केक वरा कंप्रेट हो गया और देखने में बहुत अच्छा लग रहा था और यह केक का हाईट बना था फोर इंच वेट बना था फोर प्राइस होता है उतना ही मैंने लिया था और यह केग उसको दिया था सबको उसके घर में पसंद भी आया था फिट बेग भी बहुत अच्छा दिया था तो इसी तरह मैंने यह केग बनाया अर्जंट में क्योंकि जो लोग आपके लिए काम करते हैं अगर वो कुछ बोलते हैं तो माना करना अच्छा भी नहीं लगता है बहुत वो आस लेकर आते हैं आपको बोलते हैं तो अभी मैं आपको हाइट चेक करवा रहे हूं तो आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो ना गाइस तो जरूर लाइक शेर करिए कुछ पूछना है तो जरूर कमेंट तो तिल वी मैं नेक्स ताम भाइ टेक कर श्चार बाइस अरूर अवाल